ओबेसिटी यानी मोटापा, वजन बढ़ना और फिर बिल्कुल कंट्रोल में ना आना। दूसरा है डिटॉक्सिफिकेशन यानी डिटॉक्स प्रोग्राम अगर शरीर में सही ढंग से नहीं हो पा रहा है नेचुरल तरीके से, कोई भी और तरीका आप अपनाते हो जो नेचुरल हो और आर्टिफिशियल ना हो, वो भी नहीं काम कर रहा है ठीक से। और तीसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट बात होता है, पेट हमेशा ख़राब रहता है, Acidity, गैस्ट्राइटिस आपको परेशान कर रखा है, आपको एलोपैथी दवाई हमेशा सुबह सुबह और दिन में तीन बार लेना पड़ता है, तो भी दोस्तों जो फार्मूला बताऊंगा बहुत ही लाभकारी, बहुत ही काम का। चौथा जो और इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो है कि आप जो खाना खाते हो ठीक से हजम नहीं होता है और या तो आप ओवर ईटेड होते हो या तो फिर आपको बिल्कुल भूख नहीं लगता। साथ में स्किन ख़राब हो रहा है, आँख की रोशनी दोस्तों कम हो रही है, आपका हेयर वगैरह जो है, बाल वगैरह वो आपका झड़ता है और जल्दी ग्रे हो जाता है। तो दोस्तों सारे चीज़ों में फ़ायदेमंद है। Joint Pain भी दोस्तों बेहतर रहेगा, गर्मियों के दिन में आपका शरीर दोस्तों ठंडा रहेगा। बहुत ही बढ़िया फार्मूला और बहुत ईजी भी है दोस्तों। आपको लेना है धनिया कम से कम चार चम्मच, रात में इसको दोस्तों भिगो के रखनी है और उसमें मिला के रख दो दो चम्मच सौंफ। अब सुबह सुबह इसमें एक डेढ़ गिलास और पानी मिलाओ, करीबन जब दो ढाई गिलास हो जाए इसको अच्छे से उबालें, आधा जब पानी रह जाए इसको छानें, छान के हस्बैंड वाइफ यानी घर के दो आदमी के लिए काफ़ी है। सुबह खाली पेट दोस्तों वॉशरूम जाने के पहले या फिर उस वॉशरूम से जाके भी आके फारिग होके भी पी सकते हो। रोज़ाना पीना है, कम से कम दोस्तों तीन महीना पीना है इस गर्मी में। आप देखो कमाल का रिजल्ट आपको आएगा और आपका पेट एकदम बढ़िया रहेगा, नीट एंड क्लीन दोस्तों आपका पूरा स्टमक रहेगा और कंस्टिपेशन वगैरह की प्रॉब्लम दोस्तों सॉल्व हो जाएगी। जिनका पैरों में जलन, शरीर में जलन और चेहरे में जलन, आंखों में जलन, जलन की समस्या बिल्कुल ठीक होगी। साथ में यूरिन की समस्या, यूरिन की कोई भी समस्या है दोस्तों आप देखिएगा, इवन अब स्टोन वगैरह अगर होता है, इन्फेक्शन लगातार होता है, ड्रॉप ड्रॉप यूरिन होती है, ये सारी समस्या दोस्तों ठीक होगी। आशा करता हूँ करके देखो। ऐसे हजारों टिप्स मेरी किताब my health in my hand में, इसको online अमेजन से मंगाएं। आज रेफरल बुक दोस्तों इसको इस्तेमाल करें। उम्मीद करता हूँ कोई बड़ी समस्या है अगर स्पाइन और घुटने वगैरह को सर्जरी के लिए कहा जाता है तो ही दोस्तों मेरे पास नोएडा आएँ, उसके पहले व्हाट्सअप करके अपॉइंटमेंट लें double eight two double six seven six three zero three में। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।